हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रश्मि और आप देख रहे हैं politicalsciencein10minutes। आज के इस वीडियो में हम Article 1 और Article 2 को डिस्कस करने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जैसा कि हम जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन का Part 1 डील करता है union and its territory से, मतलब संघ और उसके राज्य क्षेत्र से। और अगर आर्टिकल्स की बात की जाए तो Part 1 में हम Article 1 से लेकर Article 4 तक के आर्टिकल्स पढ़ते हैं, जो कि संविधान की पहली अनुसूची से भी डील करता है। लेकिन इन आर्टिकल्स को समझने से पहले हम उस आर्टिकल का ओरिजिनल टेक्स्ट देखेंगे, फिर उसे समझने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह Article 1 में हमें देखने को मिलता है name and territory of the union, और इस Article 1 के अंदर हमें तीन क्लॉज देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला clause India that is Bharat shall be a union of state कहता है। वहीं दूसरा क्लॉज कहता है राज्य और उसकी टेरिटरी फर्स्ट शेड्यूल में स्पेसिफाइड होगी। वहीं तीसरा क्लॉज कहता है राज्य के क्षेत्र में कौन-कौन से एरियाज आएंगे, भारत राज्य में कौन-कौन से एरियाज आएंगे, उसको वो मेंशन करता है। तो इस तरह Article 1 को ध्यान से देखा जाए तो हमें तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला है नेम ऑफ द कंट्री, वहीं दूसरा है स्ट्रक्चर ऑफ द गवर्नमेंट और तीसरा है टेरिटरी ऑफ द इंडिया। इस तरह हम देखते हैं, अगर हम पॉइंट 1 को देखें नेम ऑफ द कंट्री, तो Article 1 कहता है इंडिया दैट इज भारत, मतलब Article 1 से हमें अपने कंट्री का ऑफिशियल नाम पता चलता है। वहीं दूसरा Article 1 से हमें कंट्री का गवर्नेंस स्ट्रक्चर पता चलता है, जिसमें साफ-साफ इंडिया को union of state मेंशन किया गया है, जिसका मतलब भारत राज्यों का संघ होगा। अब यहाँ पर ये बात याद रखने वाली है कि यहाँ पर कहीं भी फेडरेशन शब्द का यूज़ नहीं किया गया है, क्योंकि फेडरेशन में राज्यों के बीच समझौता होता है, जिसमें राज्य बाहर से आकर समझौते या एग्रीमेंट के थ्रू फेडरेशन में जुड़ते हैं, जहां वो अपनी थोड़ी सी पावर को शेयर करते हैं और फेडरेशन को बनाते हैं। और ये वाली टेंडेंसी हमें यूएस में देखने को मिलती है, जहां राज्यों के बीच समझौता हुआ और उन्होंने इस समझौते के तहत एक फेडरेशन का निर्माण किया। पर अगर इंडियन कंटेक्स्ट में देखा जाए तो इंडिया तो union of state है, जहां पावर सेंटर से स्टेट की ओर जा रही है, मतलब सेंटर ने अपनी थोड़ी सी पावर को स्टेट को दे करके यूनियन को क्रिएट किया है। इसलिए भारतीय संघ किसी भी समझौते का परिणाम नहीं है और ना ही किसी भी स्टेट को यूनियन से अलग होने का यहाँ पे अधिकार मिलता है।
वहीं article 1 का थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है टेरिटरी ऑफ इंडिया, जहां पर इंडियन टेरिटरी को थ्री भागों में क्लासिफाइड किया गया है, जिसमें पहला है टेरिटरी ऑफ स्टेट्स मतलब राज्यों का क्षेत्र, वहीं दूसरा है यूनियन टेरिटरीज मतलब संघ का क्षेत्र। और ये क्लॉज कहता है कि इन दोनों एरिया में वो सारे क्षेत्र आएंगे जिन्हें शेड्यूल 1 में मेंशन किया गया है। और वहीं थर्ड पॉइंट कहता है कि वो भी एरिया भारत की टेरिटरी में माने जाएंगे जिसे ओवर द टाइम एक्वायर्ड किया गया है, मतलब भारत सरकार के द्वारा बाहर के क्षेत्रों को अर्जित किया गया है। अब हम देखेंगे Article 2 को, जो कहता है एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, मतलब नए राज्यों का प्रवेश और उनकी स्थापना। Article 2 उन एरियाज की बात करता है जो यूनियन ऑफ इंडिया के बाहर के एरिया हैं, जिन्हें यूनियन में शामिल किया जाएगा, और वो ऐसे किसी भी न्यू स्टेट के एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट का पावर पार्लियामेंट को देता है। मतलब Article 2 यहाँ साफ-साफ पार्लियामेंट को ये पावर दे रहा है कि वो किसी भी ऐसे स्टेट या किसी भी ऐसी टेरिटरी जो इंडिया के बाहर की है उसको एडमिट कर सकता है और उसको एज अ स्टेट स्टैब्लिश कर सकता है। अब इस तरह जब हम Article 2 को देखते हैं तो हमें फिर से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला है एडमिशन इनटू द यूनियन और वहीं दूसरा है एस्टैब्लिश न्यू स्टेट। जहां एडमिट इनटू द यूनियन का मतलब है किसी ऐसे एरिया को भारत की यूनियन में शामिल करना जो ऑलरेडी एक पॉलिटिकल यूनिट थी। फॉर एग्जांपल सिक्किम, ठीक है, क्योंकि सिक्किम को भारत, सिक्किम पहले भारत से बाहर का एरिया था जिसे भारत में एडमिट किया गया था। वहीं दूसरा आता है एस्टैब्लिश न्यू स्टेट, जिसका मतलब होता है एक नए राज्य के रूप में भारत के यूनियन में किसी स्टेट को एस्टैब्लिश करना। अब हम इस स्लाइड में ये देखेंगे कि सिक्किम को किस तरह यूनियन ऑफ इंडिया में Article 2 का यूज़ करके एडमिट किया गया था, और इसे समझने के लिए हम सबसे पहले सिक्किम का लोकेशन देखेंगे। तो ये है हमारा प्यारा भारत और ये रहा सिक्किम। अब इसे जूम में देखें तो हमें ये पता चलता है कि सिक्किम चाइना, भूटान, नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो ऐसे देखा जाए तो ये इंडिया के लिए बहुत ही स्ट्रैटेजिकली इम्पॉर्टेंट एरिया है। और अगर हम सिक्किम की हिस्ट्री देखें तो यहाँ पर चोंग्याल डायनेस्टी का रूल था, और इस तरह आज़ादी के बाद इंडिया और सिक्किम के बीच एक ट्रिटी साइन की गई थी, जिसके तहत India was responsible for defence, foreign policy and communication under this treaty. मतलब इंडिया सिक्किम की, अ, सुरक्षा, फॉरेन पॉलिसी और कम्युनिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल था।
लेकिन बाद में 1970s के बाद हम वहाँ देखते हैं कि सिक्किम की जो जनता थी वो भारत से मिलने की डिमांड करने लगी, क्योंकि वहाँ की जो जनता थी वो भारत से मिलना चाहती थी। इसलिए वहाँ की असेंबली में गवर्नमेंट ऑफ सिक्किम एक्ट 1974 पास किया गया, जिसके तहत मोनार्की रूल को ख़त्म कर दिया गया और जो वहाँ पे चोंग्याल रूलर थे उनको कॉन्स्टिट्यूशनल हेड बना दिया गया। इस तरह सिक्किम के रिक्वेस्ट के द्वारा इंडियन पार्लियामेंट में थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया गया 1974 में, जिसके तहत आर्टिकल 2A और टेंथ शेड्यूल को इंसर्ट किया गया और सिक्किम को इंडियन यूनियन में एसोसिएट स्टेट मतलब सह राज्य का दर्जा दिया गया। अब इसके जस्ट एक साल के बाद फिर से इंडियन पार्लियामेंट में थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1975 को लाया जाता है, जिसके द्वारा सिक्किम को एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाता है और इस तरह सिक्किम भारत का 22वां राज्य बनता है। और यहाँ पे एक और बात ये याद रखने वाली है कि इसी थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू आर्टिकल 2A और टेंथ शेड्यूल को हटा दिया जाता है, निरस्त कर दिया जाता है, जो कि थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू जोड़ा गया था। तो इस तरह हमने देखा कि कैसे सिक्किम को इंडिया में एडमिट किया गया। तो इस तरह हमने Article 1 को समझा, Article 2 को समझा और admission of Sikkim को देखा। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत टाइम लगा है और मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं सारे डाउट्स को क्लियर कर पाऊँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के और भी वीडियोस बना पाऊँ। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye and keep learning.